Hello guys, welcome to my channel letscrackjudiciary. So guys, आज की video में हम करेंगे criminal procedure code में chapter third and chapter fourth, जो डील करेंगे सेक्शन 26 से लेके 40 तक। तो सेक्शन 26 से हम स्टार्ट करेंगे अपना चैप्टर थर्ड और 35 तक ये सेक्शन कवर होते हैं इस चैप्टर में। प्रीलिम के लिए इम्पॉर्टेंट है। सेक्शन 26 कहता है courts by which offences are triable. ठीक है, यानी कि जो भी इस कोड में दिए गए हैं उन सारे प्रोविजंस को ध्यान में रखते हुए आगे कैसे बढ़ा जाएगा। ए में जो ऑफेंसेस आईपीसी में आएंगे, ठीक है, वो कौन-कौन ट्राई करेगा, high court, court of session और जो फर्स्ट शेड्यूल में है कोर्ट, यानी कि जो आपको इस कोड में फर्स्ट शेड्यूल में प्रोवाइड हैं कि ये ऑफेंस ये कोर्ट करेगा, तो वो उसके अकॉर्डिंग। ठीक है, प्रोवाइजो में कहता है कि जो ऑफेंसेस हैं स्पेशली वुमेन के खिलाफ, ठीक है, जैसे 376 रेप वगैरह के, 376 A B C D, A B D A D B E, इन सभी में जो प्रीसाइडिंग ऑफिसर यानी कि होगा वो कौन होगा, मैजिस्ट्रेट हो या जज हो तो कौन होगी, वुमेन होगी, ताकि जो वुमेन है, जिस जो विक्टिम है वो थोड़ा कंफर्टेबल भी, अ, फील करे, वो अपनी जो, अ, उसे गवाही देनी है या जो भी उसे बताना है वो कंफर्टेबली बता सके। ठीक है, वुमेन होगी तो एक अलग वो होता है। और बी में कहता है कि किसी और लॉ में, जैसे और हम अभी लॉ पढ़ के आए हैं, अ, जैसे S C S T act में होता है, या फिर हमने राजस्थान के सारे पढ़े हैं, उनमें आपने देखा होगा कि अलग-अलग लॉ में, अ, जो कोर्ट्स है मेंशन होती है कई बार, तो वो जो मेंशन है उसी कोर्ट में, और अगर मेंशन नहीं है तो फिर इसी प्रोविजन के अकॉर्डिंग हाई कोर्ट और फर्स्ट शेड्यूल के अकॉर्डिंग हो जाएगा। ठीक है, सेक्शन 27 फिर कहता है जो जुवेनाइल हैं यानी कि 16 से कम हैं, ये एज है इसमें, ठीक है, इस, अ, सेक्शन के लिए ये एज है, तो उनके केस में किसके पास जुरिस्डिक्शन होगी, पीटी लिख लेना, पीटी का क्वेश्चन 2-3 बन जाते हैं यहाँ से। तो ऑफेंसेस लिए हैं जो डेथ और लाइफ इम्प्रिजनमेंट से अलग जो भी ऑफेंसेस होंगे वो एज मैंने आपको बताई 16 से कम, और किस कोर्ट में इसकी जुरिस्डिक्शन होगी, तीन तरह की कोर्ट बताई हैं, अ, 1 2 3 कर लेना। पहली है चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, सेकंड है चिल्ड्रन एक्ट 1960 में एम्पावर्ड कोर्ट, या फिर ट्रीटमेंट, ट्रेनिंग और रिहैब के लिए जो कानून बनाए गए हैं उनके तहत जो कोर्ट होगी वहाँ क्या होगी, जुरिस्डिक्शन होगी।
सेक्शन 28 29 पे प्लेलिस्ट सीआरपीसी में हिरार्की भी बना बताई थी मैंने, एक दो मिनट की वीडियो है वो आ, देख सकते हैं, अदरवाइज मैं उसको आपको दस पंद्रह सेकंड में अभी ये जस्ट रिकॉल करवा देती हूँ। तो सेक्शन 28 29 को इकट्ठे पढ़ना, 28 मेनली जजेस से डील करता है और 29 मैजिस्ट्रेट से, ठीक है। तो इनकी क्या पावर है, कितने ये ऑफेंसेस हैं उनकी इम्प्रिजनमेंट के अकॉर्डिंग इनकी पावर बताई है। हाई कोर्ट में कोई भी सेंटेंस सेशन जज या एडिशनल सेशन जज है तो भी कोई सेंटेंस पास कर सकते हैं, बस जो डेथ की कंफर्मेशन है वो हाई कोर्ट देगा, ठीक है। 368, 368 एट के सिक्सटी सिक्स और 368 के प्रोसीजर्स फॉलो होंगे, प्रोविजंस फॉलो होंगे। असिस्टेंट सेशन जज जो होगा वो 10 साल तक की सजा दे सकता है, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट सात की और judicial magistrate of first class तीन साल की और दस हजार की, ठीक है। ये वन थाउजेंड लिखा गया है, टेन थाउजेंड कर लेना। और ये आता है प्रीलिम का, इस तरह से कई बार पूछा हुआ है। और J M two judicial magistrate second class एक साल और पाँच हज़ार तक का जुर्माना दे सकता है, ठीक है। तो ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन दोनों इकट्ठे कवर कर लेना। उसके बाद देखो सेक्शन थर्टी, सेक्शन थर्टी क्या कहता है कि मान लो आपको फाइन दिया, फाइन की पनिशमेंट मिली है एक ऑफेंस में, तो फिर क्या होगा अगर आप फाइन नहीं देते हो? इन डिफॉल्ट ऑफ फाइन का मतलब है फाइन आप पे नहीं करते तो आपको एक सजा जो है उससे गुजरना पड़ता है, ठीक है। तो लेकिन लिमिट होती है। तो क्या कहा है देखो फर्स्ट सबसेक्शन में कि कोर्ट ऑफ मैजिस्ट्रेट जो है may award such term of imprisonment in default of fine जो भी ऑथराइज्ड है, ठीक है। तो मेनली फर्स्ट में लिख लेना ऑथराइज्ड जो इम्प्रिजनमेंट है वो दी जाएगी, प्रोवाइजो को ध्यान में रख के दी जाएगी, यानी कि फर्स्ट सबसेक्शन कहता है प्रोवाइजो का, सॉरी, कि जितनी मैजिस्ट्रेट, मैजिस्ट्रेट किसमें पढ़े हमने 29 में, 28 में जजेस थे, तो जितनी 29 में मैजिस्ट्रेट की पावर है उसको एक्सेस में नहीं होना चाहिए सेंटेंस को। और सेकंड में बात कर रहा है कि वन फोर्थ जो टर्म है इम्प्रिजनमेंट की, जितनी वो उसकी कॉम्पिटेंसी है, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ये वर्ड ध्यान रखना, इस बेर एक्ट में लिखा है शैल नॉट, तो provided that the term shall not where imprisonment has been awarded as part of substantive sentence. Substantive sentence क्या होती है देखो, जो ऑफेंस के लिए प्रिस्क्राइब्ड सेंटेंस है उसको बोलते हैं सब्सटैंटिव सेंटेंस, ठीक है। तो कह रहा है जितनी वो कॉम्पिटेंसी है, ये जो लास्ट में लाइन लिखी है कि otherwise than as imprisonment in default of payment of fine का मतलब ये होगा पूरे जो बी का, कि जो मैजिस्ट्रेट कॉम्पिटेंट है सब्सटैंटिव सेंटेंस में अवार्ड देने के लिए, यानी कि मान लो वो है एट इयर्स की देने के लिए, तो उसका वन फोर्थ यानी कि कितना हुआ, टू इयर्स से ज़्यादा आप in default of payment of fine नहीं दे सकते, यानी कि फाइन पे नहीं किया और आप आठ साल की सज़ा दे सकते हैं, तो आप केवल फाइन में के डिफ़ॉल्ट में आप उसको इम्प्रिजनमेंट दे सकते हैं केवल टू इयर्स की। ठीक है, इस एग्जाम्पल से समझ लेना। सेकंड सबसेक्शन कहता है कि इम्प्रिजनमेंट कौन सी, इन डिफॉल्ट ऑफ फाइन और सब्सटैंटिव सेंटेंस जो उस ऑफेंस के लिए दी गई है, क्योंकि होता है ना कई बार इम्प्रिजनमेंट होता है और फाइन और बोथ, है ना, बोथ भी आता है। तो उस वे में कहा है कि जो ये इनका एडिशन होगा, मान लो यहाँ आपने दे दी चार साल की, मैं एट वाला एग्जाम्पल ले रही हूँ, एट ईयर्स की कॉम्पिटेंसी है, यहाँ पे आपने फोर इयर्स की दे दी, तो सब्सटैंटिव वहाँ पे कितनी दे सकते हैं, दो साल तक की, तो आपने दो ही साल दी, तो कितना हो गया टोटल सिक्स। तो सेक्शन ट्वेंटी नाइन कहेगा, सेक्शन ट्वेंटी नाइन में जो पावर है, जितनी लिमिट है मैक्सिमम टर्म की, इसमें हमने एग्जाम्पल आठ की लिया था तो आठ को एक्सीड नहीं करेगी, मैक्सिमम टर्म उतनी होगी। ठीक है, सेक्शन थर्टी वन फिर कहता है, देखो, sentences in case of conviction of several offences at one trial. ठीक है, यानी कि फर्स्ट सबसेक्शन में ध्यान रखना, मेन बात यही है, पीटी में आता है। मान लो एक पर्सन कन्विक्ट हुआ और दो या उससे ज़्यादा ऑफेंस में वो कन्विक्ट हुआ, यानी कि सपोज कीजिए मर्डर का चार्ज लगा है, उसमें उसको क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी भी लगा दी गई और सेक्शन थर्टी फोर भी लग गया और रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट का भी लग गया, तो दो से ज़्यादा ऑफेंस हो गए। अब क्या है, सबकी ऑफेंसेस दी जाएँगी, अलग-अलग चार्जेस की सबकी ऑफेंसेस। तो यही कहता है कि प्रोविजन जो सेवेंटी वन में है आईपीसी वो फॉलो होगा। आईपीसी पढ़ेंगे तब बता दूँगी, इसमें ऐसा कुछ नहीं है, यही होता है इसमें कि किस तरह से इम्प्रीजनमेंट और कॉन्करेंटली और कंजिक्यूटिव, इन्हीं चीज़ों का जिक्र है दोबारा उसी में। सेवेंटी वन के रहते जो भी प्रोविजन है अप्लाई होंगे, और कहा है अगर एज सच कोई चीज़ होती है तो ऑफेंस के बाद ऑफेंस जो पनिशमेंट है उनकी एक के बाद एक चलती रहेगी जब तक कोर्ट ये ना कह दे कि ये एक साथ चलेंगी, यानी कि कॉन्करेंटली। यानी कि मान लो तीन ऑफेंस हैं, एक में दो की दे दी, एक में एक की, एक में चार की, तो वो ऐसे चलती रहेंगी, दो दो खत्म हुए, फिर एक, फिर चार, जब तक कोर्ट ये नहीं कहता कि कंकुरेंट, कंकुरेंट चलेंगी तो टोटल कितनी हुई, चार, जो मैक्सिमम होगा उतनी चलेगी, क्योंकि वो कंकरेंटली मतलब एक साथ भी चलती रहेंगी। तो यही बात कर रहा है सबसेक्शन वन में। सेकंड कहता है कि मैजिस्ट्रेट की कंपिटेंसी है, मान लो एग्जाम्पल मैंने ये लिया है, सात साल, और आपका टोटल ऑफेंसेस का आ गया आठ साल, अब ये हो गया ज़्यादा। तो केवल इस चीज़ में कि आपका ये टोटल ज़्यादा आ गया है तो आप हायर कोर्ट में उसका ट्रायल नहीं भेजेंगे, ठीक है। कंजिक्यूटिव, ध्यान रखना, कंजिक्यूटिव सेंटेंस में, यानी कि एक के बाद एक के बाद चलेगी, उस केस में कहा है, सब में नहीं। तो it shall not be necessary for the court, ठीक है, जरूरी नहीं होगा to send the offender for trial before a higher court, ठीक है, वही ट्राई करेगा जिसकी सात साल की कॉम्पिटेंसी है। किस केसेस में? कंजिक्यूटिव सेंटेंसेस में। प्रोवाइजो इंपॉर्टेंट है प्रीलिम के लिए। चौदह साल कहता है मैक्सिमम आप सजा दे सकते हैं जो ये कंजिक्यूटिव हैं। ऐसा नहीं होगा कि साठ सत्तर का टोटल बना दिया आपने सबकी पनिशमेंट का, नहीं, कितना होगा मैक्सिमम? फोर्टीन ईयर्स, ठीक है। और दूसरी कंडीशन ये होगी, मान लो उसकी कॉम्पिटेंसी सेवन ईयर्स है तो वो फोर्टीन ईयर्स की ही ट्वाइस जो पनिशमेंट है वो दे सकता है, उसको एक्सीड नहीं करेगा। तो ये दो चीज़ें हैं इसमें, और चौदह साल की और ट्वाइस, जितनी वो उसकी कॉम्पिटेंसी है उसका ट्वाइस जो है वो दे सकता है, उससे एक्सीड नहीं करना चाहिए। थर्ड में कहता है अपील के लिए उनका टोटल करके जो एग्रीगेट आएगा उसको सिंगल सेंटेंस मान के उसी पे अपील होगी। क्योंकि क्या होता है, जैसे सेशन जज में करनी है, हाई कोर्ट में करनी है, तो एक लिमिट होती है, इसके बाद आप इस कोर्ट में अपील करेंगे, तो वो बताया है सबका टोटल करके सिंगल सेंटेंस मानेंगे। सेक्शन थर्टी टू कहता है mode of conferring powers. Thirty two thirty three इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, केवल इन दोनों में ये ध्यान रखना हाई कोर्ट और स्टेट गवर्नमेंट की पावर होती है। थर्टी टू में स्पेसिफिकली ये कहता है कि ये दोनों अथॉरिटी जो हैं ये एम्पावर करती हैं कुछ पर्सन को उनके नाम और उनके ऑफिसेज से, ठीक है। सेकंड कहता है हर ऑर्डर जो है उसी डेट से अफेक्ट होगा जब उन्हें कम्युनिकेट किया गया था भी आप इस ऑफिस के लिए एम्पावर्ड हैं। सेक्शन थर्टी थ्री में कहता है पावर्स ऑफ ऑफिसर्स अपॉइंटेड, जब भी पर्सन जो होल्ड कर रहा है ऑफिस जिस इस कोड में जिस अकॉर्डिंगली उसको पावर दी गई है तो वो कौन दे सकता है यहाँ पे, हाई कोर्ट और स्टेट गवर्नमेंट। वो एक्सरसाइज करेंगी किसमें, अपने लोकल एरिया में जहाँ उनको बताया गया। मतलब इसमें कोई ऐसा कंफ्यूज मत होना, थर्टी टू थर्टी थ्री में कुछ नहीं है, जस्ट बताया है कि हाई कोर्ट और स्टेट गवर्नमेंट उनको एम्पावर कर देती हैं, भाई आपका ये ऑफिस है आप इसको संभालेंगे और इतना इसका जुरिस्डिक्शन होगा, सिंपल, दोनों में यही बात है। सेक्शन थर्टी फोर फिर इंपॉर्टेंट है पीटी के लिए।
कि कौन कौन विड्रॉ कर सकता है पावर। तो हाई कोर्ट और स्टेट गवर्नमेंट तो विड्रॉ कर सकती है सारी पावर जहाँ पे उन्होंने अपने सबऑर्डिनेट को दी है। और सेकंड में कहता है चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जो हमने अभी पहले पढ़ के आई, इससे पिछली वाली वीडियो में मैंने पावर्स में बताया था, उनमें कहता है सीजेएम और डिस्ट्रिक्ट जज मजिस्ट्रेट जो है वो विड्रॉ कर सकता है, जो उन्होंने दी है वे वापस भी ले सकते हैं। सेक्शन 35 कहता है power of जजेस and magistrate exercisable by their successor in office, यानी कि पावर ड्यूटी है जो जज की मैजिस्ट्रेट की, वो एक्सरसाइज कर सकते हैं उनके सक्सेसर। जहाँ पे डाउट होता है, सेकंड सबसेक्शन में कहता है अबाउट सक्सेशन की एडिशनल और असिस्टेंट सेशन जज का, तो वहाँ पे कौन डिसाइड करेगा? सेशन जज डिटरमाइन करेगा कि कौन जो है उनका सक्सेसर माना जाएगा एडिशनल और सेशन जज का। और थर्ड में कहता है कि जो डाउट होगा अबाउट, अबाउट जजेस, वो कौन करेगा? चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। ठीक है, तो सिंपल है, ऐसा इसमें कोई बात नहीं है। तो ये हमारा हो गया है सेक्शन 35 तक। नेक्स्ट है चैप्टर 4। चैप्टर 4 डील करेगा 36 से लेके 40। सिंपल है, इसमें 37 इंपॉर्टेंट है, 36 एक बार ले लेते हैं। 36 में है पावर ऑफ सुपीरियर ऑफिसर्स और पुलिस। ठीक है, तो जो पुलिस इंचार्ज होगा इन उससे जो सुपीरियर रैंक में होगा वो एक्सरसाइज सेम पावर करेगा उस लोकल एरिया में। नॉट सो इंपॉर्टेंट। बी में है एड टू मैजिस्ट्रेट, यानी कि पुलिस और मैजिस्ट्रेट की सहायता करना, ये कहता है बी। ये पार्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें prelims के बन जाते हैं। जैसे सेक्शन 37 आपकी हरियाणा की प्रीलिम में 17 या 17 में आई थिंक जो स्क्रैप हुआ था उसमें आया हुआ था, या 15 में आया हुआ था। तो क्या कहता है देखो, public when to assist magistrate और पुलिस। मैजिस्ट्रेट और पुलिस की सहायता पब्लिक कब करेगी? Every person is bound to assist a magistrate और पुलिस ऑफिसर। ठीक है, किस किस चीज में ये सर्कमस्टांस आपको याद रखने हैं। देखिए, कोई पर्सन अरेस्ट से भाग रहा है तो उसको पकड़वाने में मदद कर सकती है। ब्रीच ऑफ पीस, शांति भंग जहाँ पे हो रही है उसको रोकने में, उसे दबाने में, सप्रेस करने में हेल्प कर सकती है। और इंजुरी हो रही है किसी पब्लिक प्लेस पे, यानी कि railway, canal, telegram, telegraph, public property, वहाँ पे सब पे। ठीक है, ये बात करता है 37। 38 कहता है aid to person other than पुलिस ऑफिसर एग्जीक्यूटिंग वारंट, ठीक है, यानी कि अगर ऑथराइज्ड किया है पुलिस ऑफिसर से अलग किसी पर्सन को वारंट के लिए तो उसकी भी सब लोग जो है हेल्प करने, करेंगे। सेक्शन 39 में ये देखो ध्यान रखने पड़ेंगे आपको सेक्शंस भी, क्योंकि ये आ, दिल्ली के 2018 के प्रीलिम में पूछा हुआ था क्या 302 इंक्लूड होता है 39 की लिस्ट में, इसीलिए मैं मैंने लिखे हैं, अगर नहीं पूछा होता तो मैं इनको नहीं मेंशन करती। तो पब्लिक टू गिव इंफॉर्मेशन, यानी कि कुछ ऑफेंसेस की इंफॉर्मेशन पब्लिक को देनी पड़ेगी, ठीक है। तो किस किस चीज की अवेयर है जो कि भाई कहीं पे कमिट हुआ है या उसे लगता है किसी पर्सन की इंटेंशन है उस केस में। देखो सेक्शन कौन कौन से हैं, 121 से 126, 130 चैप्टर 6 में, फिर 143, 140 अनलॉफुल असेंबली वगैरह से रिलेटेड हैं ये, ठीक है। और 161 से 165 ए और 272 से एक बार इनको पढ़ लेना, 278 और ये 302 का पूछा ही हुआ था, मैंने आपको बताया, 303, 304, 364 ए ये किडनैपिंग वगैरह से, 382, 392 से 99, 402, 409, 431 से 39, 449, 450, 456, 460, 489 से ए। ये जो है आपको इंफॉर्मेशन देनी होगी। और बर्डन ऑफ प्रूव करने का एक जो होगा वो किस पे होगा, जो अवेयर है इन चीजों से वो उनको प्रूव करेगा, ठीक है। किस कब करेगा, shall in the absence of any reasonable excuse, ठीक है। तो ये लिस्ट ध्यान रखना। उसके बाद तो ये burden of proving which excuse shall lie upon the person जो सो अवेयर, जो बता रहा है, जो इंफॉर्मेशन दे रहा है, किसको, मैजिस्ट्रेट पुलिस ऑफिसर को, वो प्रूव करेगा कि हाँ भाई मुझे ये अवेयरनेस थी और ऐसे ऐसे ये घटित हो सकते हैं, तो वो अपना रीजन दे सकता है, ठीक है। सेकंड में कहता है ऑफेंस जो हैं क्या क्या इंक्लूड करेंगे, include any act committed at any place out of India, ठीक है। इसमें यानी कि ऑफेंस जो बाहर हो रहे हैं वो भी इंक्लूड होंगे, which would constitute an offence if अगर वो इंडिया में कमिट होते तो ऑफेंस कंस्टिट्यूट करते, ठीक है। सेक्शन लास्ट है 40, duty of officers employed in connection with the affairs of the village to make certain report, ठीक है। प्रीलिम में पूछा हुआ था किसको आ, दी जाती है इंफॉर्मेशन, तो किसको, सब में यही है, मैजिस्ट्रेट और पुलिस ऑफिसर इंचार्ज को। तो ऑफिसर जो है अब देगा, क्योंकि ड्यूटी ऑफ ऑफिसर बताई है, पब्लिक की तो हमने देख ली।
थर्टी सेवन में, थर्टी नाइन में, ठीक है। अब फर्स्ट में क्या कहता है सबसेक्शन में कि जो ऑफिसर होगा जो विलेज में एम्प्लॉयड है, वहाँ काम कर रहा है या वहाँ रहता है, कम्युनिकेट करेगा नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में या फिर मैजिस्ट्रेट को, ठीक है। क्या क्या करेगा ये देखो कि किसी का रेसिडेंस है वहाँ पे जो स्टोलन प्रॉपर्टी से डील कर रहा है, या ठग रोबर एस्केप कन्विक्ट जो हैं, प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर हैं, वहाँ रह रहे हैं, या कमीशन या इंटेंशन है, जो ये नॉन बेलेबल ऑफेंस हैं 143, 144, 57, इनमें आईपीसी में इनको जो है वो बताएगा कि इस तरह की जो सरकमस्टेंस हैं, ऐसे लोग हैं वहाँ पे रह रहे हैं या कमिट कर रहे हैं या उनकी इंटेंशन है। Occurrence in or near such village of sudden unnatural death अगर विलेज में हो रही है, मान लो आ, कोई भी अननेचुरल डेथ है, जैसे किसी लेडी को मार दिया, किसी आदमी को, उन्हें लग रहा है नेचुरल डेथ नहीं है वो, तो वहाँ पे सस्पिशन है डेथ को लेके, वहाँ वो किसको बताएगा? पुलिस ऑफिसर या फिर मजिस्ट्रेट को बताएगा। और ई में है कि ऐसा कमीशन और इंटेंशन टू कमिट कोई भी ऐसा ऑफेंस होगा जो गांव में हो रहा है उसको बताएगा। ये कुछ सेक्शन नंबर लिखे हुए हैं, ठीक है, टू थर्टी वन से थर्टी एट मर्डर वगैरह के हैं ये, और three eighty two, ninety two से नाइन्टी नाइन, ये मतलब ये आप एक बार पढ़ लेना, ठीक है। मैं इनको मेंशन करूँगी, उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं है आप जब तक एक बार इनको नहीं पढ़ते हैं, क्योंकि कई बार जब इनको होते तभी याद होते हैं, आप रट नहीं सकते हो कि हाँ इतने इतने आएंगे, बट थोड़ा सा बस चैप्टर वाइज याद रख लेना, ठीक है। डी में है, फिर एफ में है, sorry, maintenance of order of prevention of crime, ठीक है, कि जो ऐसे मैटर हैं जो आपको जो विलेज है मेंटेन करने हैं, वहाँ पे प्रिवेंट, प्रिवेंट करना है किसी क्राइम को विद रेस्पेक्ट टू किसने ऑर्डर दिए हैं, डीएम वगैरह ने, किसकी सैंक्शन के साथ, स्टेट गवर्नमेंट के साथ, तो इस तरह के मेंटेन करने। और सेकंड में फिर विलेज प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर और ऑफिसर जो वहाँ पे एम्प्लॉयड कौन होंगे इनको बताया है, विलेज विलेज लैंड होगी, प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर कौन होगा, कोई पर्सन जो प्रोक्लेम्ड एज एन ऑफेंडर है बाय कोर्ट, यानी कि कोर्ट के द्वारा वो ऐसे घोषित है, किया गया है प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर। और ऑफिसर एम्प्लॉयड वहाँ पे कौन कौन होंगे ये ध्यान रख लेना, जो पंचायत का मेंबर होगा वो इंक्लूड हेडमैन और ऑफिसर या फिर कोई और पर्सन जो अपॉइंट हुआ है कोई फंक्शन करने के लिए विलेज में, वो सभी जो होंगे क्या होंगे, ऑफिसर एम्प्लॉयड। तो यानी कि उनकी ये ड्यूटी बनती है बताना अगर कुछ जो मैंने ऊपर सर्कमस्टेंस बताया ऐसे कुछ हैपन होते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा फोर्टी कवर हो जाता है। दो video और लगेंगी, उसके बाद फोर्टी वन से सिक्सटी हमारा ये जो अरेस्ट वाला, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैं इतनी जल्दी नहीं करवा सकती उनको, पर दो video मैं कोशिश करूँगी छोटी छोटी बना के और इनको फटाफट निपटाऊँ।
तो आपको समझ में आया हो फोर्टी तक तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.